आज समाज में दो प्रकार की पूजा चलती है, एक तो नकली पूजा और एक असली पूजा। बात को ध्यान से सुनने का प्रयास कीजिएगा आप लोग। और वस्तुतः देखा जाए तो हम लोगों को नकली पूजा से बड़ा प्रेम है। असली पूजा को ना तो हम करना चाहते हैं, ना हम सीखना चाहते हैं। और ये विडंबना केवल आज की नहीं है, बहुत लंबे समय से चल रही है। आज हम लोगों का जीवन भी नकली, हम लोगों का व्यवहार भी नकली और हम लोगों की पूजा भी नकली। नकली चीजों से ही हमको प्रेम हो गया आजकल, असली चीजों से प्रेम नहीं है। आजकल आप देखेंगे घर के अंदर मार्केट से फूल लेकर के आते हैं लोग और कमरों को सजाते हैं, बेल लेकर के आते हैं। कैसी होती है, नकली या असली? नकली वाली। असली फूल नहीं मिलेंगे लोगों के घर में। हमारे यहाँ बहुत अच्छे समाज सुधारक हुए जिनको दुनिया कबीर दास के नाम से जानती है। उन्होंने बहुत अच्छी बात कही इस हिंदू समाज की मनोदशा को देखते हुए। वो कहते हैं, संतो देखो जग बौराना, साच कहो तो मारन धावे, झूठ कहो पतियाना। अगर सच्चाई का उपदेश समाज को करेंगे तो समाज क्या करता है? सम्मान नहीं करता, बल्कि ईंट पत्थर फेंकता है, मारने के लिए दौड़ता है। जितने भी समाज सुधारक इस समाज को जगाने के लिए आए, इन समाज के लोगों ने उनको सुला दिया हमेशा हमेशा के लिए। चाहे शंकराचार्य को ले लो, चाहे महर्षि दयानंद को ले लो, चाहे अन्य किसी को भी ले लो। लेकिन जो इस समाज को बहकाने का काम करता है, ये समाज उसको बहुत अच्छा मानता है। सांच कहो तो मारन धावे, झूठ कहो पतियाना। और कहते हैं माटी को एक नाग बनायो, पूजे लोग लुगाई। हमारे यहाँ हिंदू समाज में नाग पंचमी का पर्व मनाया जाता है, आपके यहाँ भी मनाते हैं। नाग पंचमी के दिन पूजा होती है असली वाले नाग की या नकली वाले नाग की? बोलो है जी। अच्छा, पूजा यदि करनी है तो असली की करनी चाहिए, नकली की करनी चाहिए? यही विडंबना है हिंदू समाज की। नकली की पूजा, असली की पूजा नहीं करना चाहते, हर चीज हमारी नकली हो चुकी है। माटी को एक नाग बनायो, पूजे लोग लुगाई, और सांचो नाग यदि घर में निकले तो ले लाठी धमकाई। घर में मैंने देखा है बड़ी आलीशान कोठी बनाते हैं लोग, कोठी के अंदर मंदिर बनाते हैं और उस मंदिर के अंदर चांदी की या पीतल की एक गाय रखते हैं।
और सुबह शाम गृह स्वामिनी गाय को माला पहनाती है, दीपक जलाती है, भोग भी लगाती है। लेकिन यदि असली वाली गाय घर के दरवाजे पर आ जाए तो उसको एक रोटी भी नहीं मिलती, उसमें लाठी डंडे पड़ते हैं और घर से बाहर भगा देते हैं उसको। ये हिंदू समाज की दुर्गति का सबसे बड़ा कारण है कि हम लोग किधर बह रहे हैं। जब तक माता पिता जीवित हैं जब तक उनका कोई सम्मान नहीं, और जैसे ही माता पिता धरती से चले गए तो लगता है कि धरती पर यही श्रवण कुमार पैदा हुआ है। उनके जाने के बाद सुंदर सा फोटो फ्रेम में मढ़वाया जाएगा, सामने रखा जाएगा, फूल मालाएं चढ़ाई जाएंगी, दीपक जलाया जाएगा, अगरबत्तियां जलेंगी। लगता है कि इसको पिताजी से बड़ा प्रेम था, लेकिन जब तक पिताजी जीवित थे कभी पिताजी की सेवा शुश्रूषा नहीं की। कबीरदास जी कहते हैं, जियत पिता से दंगम दंगा, मरे बाप पहुंचा में गंगा। जब तक पिताजी जीवित हैं तब तक एक गिलास पानी नहीं पिलाएंगे, लेकिन पिताजी चले गए तो पुत्र कहाँ लेके जा रहे हैं? गंगा जी लेकर के जा रहे हैं। देखो उनकी श्रद्धा। समाज में ऐसी मूर्खता छाई हुई है। मैं बिहार के अंदर गया, बिहार के अंदर गया जी एक स्थान है और बहुत ही पौराणिक दृष्टि से बहुत ही उस स्थान का सम्मान है। जैसे मथुरा है, हरिद्वार है, वैसी गया जी है। गया जी के अंदर श्राद्ध होते हैं और बहुत दूर दूर से लोग अपने पितरों का श्राद्ध करने के लिए गया जी पहुंचते हैं। कैसी समाज में मूर्खता चल रही है। हमने देखा एक व्यक्ति दिल्ली से चला गया जी के लिए अपने पिताजी का श्राद्ध करने के लिए। गर्मी का समय, ट्रेन में एक भी सीट खाली नहीं, सब लोगों की हालत खराब। टी टी के पीछे लोग घूम रहे हैं कि भैया हमको सीट दे दो, हमारा कंफर्म नहीं हो पाया, पैसे ले लो, कितने भी सीट दे दो। टी टी बोलता है कोई भी सीट नहीं है, सारी सीट बुक है। ट्रेन जब आगे बढ़ती है तो टी टी लोग आ जाते हैं, चेक करते हैं ये बंदा आया नहीं आया। एक सीट बिल्कुल खाली, उस पर कोई नहीं बैठा हुआ, उस पर एक चद्दर बिछी हुई है, तौलिया बढ़िया। टी टी देखता है भैया ये सीट किसकी है? उसका बेटा बैठा है, उसकी पुत्र वधू बैठी है। कहता ये सीट किसकी है? बेटा कहता हमारे पिताजी की है। बोले ठीक है, पिताजी के। चला गया। दो घंटे के बाद आया, बोले सीट तो फिर भी खाली। बोले सीट किसकी है? बोले हमारे पिताजी की है। नाम नाम ये नाम पूछते ना, तो नाम जो लिखा हुआ था उसने नाम बोल दिया। उसने सोचा पिताजी कहीं इधर उधर गए होंगे। रात्रि हो गई, अब टी टी के पीछे और दबाव बना, बोले भैया हमको कोई सीट दे दो, सीट दे दो। टी टी देखता बार बार ये सीट खाली जा रही है, क्या बात है। वो सीट खाली देखी टी टी ने, बाद में आकर के रात को पूछा भैया ये सीट किसकी है? कहता मैंने कितनी बार पूछोगे मेरे पिताजी की है। टी टी बोलता है मैं दस चक्कर लगा चुका, तेरा पिताजी एक बार भी नहीं सीट पर बैठा, तेरे पिताजी है कहाँ ये तो बोल। कहता है मेरे पिताजी तो नहीं है दुनिया में।
बोले दुनिया में तेरे पिताजी नहीं है तो इस सीट तेरे पिताजी की कैसी हो गई? कहता है मैं पिताजी का श्राद्ध करने जा रहा हूं गया जी में, तो मैंने पहले ही रिजर्वेशन पिताजी का करा दिया, पिताजी भी मेरे साथ ही जा रहे हैं, गया जी चलेंगे। ऐसी मूर्खता इस हिंदू समाज में चल रही है, इसका कल्याण कैसे होगा? इसलिए कबीरदास जी कहते थे, जियत पिता से दंगम दंगा, मरे बाप पहुंचा में गंगा। जियत पिता की बात न माने, मरे गंग पहुंचा में। और कहे कबीर सुनो साधो, ये कौवा बाप बना में। कौवा जो है सबसे धूर्त पक्षी मानते हैं उसको। अगर घर के ऊपर आकर के बैठ जाए तो क्या बोलते हैं, हमारे उत्तर प्रदेश में ढेर बोलते हैं, बैठने नहीं देंगे उसको, उसको बड़ा गंदा। चाणक्य जी भी कहते हैं कि पक्षियों में सबसे धूर्त पक्षी कौवा है। लेकिन जब ये श्राद्ध पक्ष आते हैं और कौवा यदि आ जाए, ओहो, लोगों का दिल प्रसन्न हो जाता है, पिताजी आ गए, पिताजी आ गए। ये हिंदू समाज की बुद्धि को देखो, उस कौवे को भी बाप बना रहे हैं। अरे क्या तुम्हारे पितर लोगों ने ऐसे निकृष्ट कर्म किए थे जो कौवा बनेंगे?